अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं आप सबको यूट्यूब चैनल English Literature पे वेलकम कहती हूँ। आज जो हम नॉवल पढ़ने जा रहे हैं उस नॉवल का नाम है To the lighthouse, जिसको Virginia Woolf ने लिखा है। Virginia Woolf का ये बहुत ही इंपॉर्टेंट नॉवल कंसीडर किया जाता है। नॉवल को स्टार्ट करने से पहले हम लोग इसके टाइटल के सिग्निफिकेंस को अंडरस्टैंड कर लेते हैं कि टाइटल, टाइटल की सिग्निफिकेंस क्या है। बेसिकली लाइट हाउस क्या होता है? लाइट हाउस जो है ना, ये गाइडलाइन प्रोवाइड करता है, ठीक है, डायरेक्शन प्रोवाइड करता है किनको? शिप्स को। जब भी कोई शिप्स डार्क सी के थ्रू जा रही होती है ना, तो उस टाइम पे ये एक लाइट हाउस होता है। तो लाइट हाउस के ऊपर ना एक लाइट लगी होती है, वो जो लाइट होती है ना, वो शिप्स को डायरेक्शन प्रोवाइड करने की कोशिश करती हैं। अच्छा, ठीक हो गया। तो जब भी समंदर के ऊपर कश्ती चल रही होती है, शिप चल रही होती है, और अगर टाइम रात का हो, डार्कनेस हो, तो उस डार्कनेस के अंदर ये मैंने लाइट हाउस बनाने की एक कोशिश की है जो कि बिल्कुल ठीक नहीं बना। आप गूगल पे लिखिएगा लाइट हाउस, आपके सामने पिक्चर आ जाएगी, ठीक है। तो जो लाइट हाउस होता है ना, ये ना इसके अंदर से लाइट इमर्ज होती है डार्कनेस में, तो रात के वक्त में इससे लाइट निकलती है, तो ये सिंबलाइज कर रहा होता है होप को। और इस नॉवल के अंदर जो लाइट हाउस है ये एक मिस्ट्री के तौर पे हमारे सामने आता है। लाइट हाउस जो है ये एक मैन मेड चीज़ होती है, ठीक है, इसको मैन बनाता है, एक आदमी इसको बनाता है। तो इसीलिए जो लाइट हाउस है ना, ये पास्ट की ट्रेडिशनल की वैल्यूज़ को भी सिंबलाइज करता है, और इसके अलावा जो है ये ह्यूमन के ट्रेडिशंस को भी सिंबलाइज करता है। और इस नॉवल के अंदर डिफरेंट लोगों के लिए लाइट हाउस की डिफरेंट सिंबॉलिक सिग्निफिकेंस है। फॉर एग्जांपल अगर हम Mrs. Ramsay की बात करें तो Mrs. Ramsay के लिए ना एक मोमेंट पे ये लाइट हाउस जो है ये ट्रुथ का सिंबल है, ठीक है। और उसके बाद अनदर मोमेंट पिटीलेस का सिंबल है, और उसके बाद रिमर्सलेस का भी सिंबल है, फिर उसके बाद ये रिमाइंडर ऑफ द पास्ट का भी सिंबल है। इसके अलावा ये क्वेस्ट फॉर द वैल्यूज़ को सिंबलाइज करता है। और हम कह सकते हैं कि जो लाइट हाउस है ना, ये नॉवल में करेक्टर का रोल भी अदा कर रहा है। Mr. Ramsay के लिए लाइट हाउस एस्केप का सिंबल दिखाया गया है। अब टाइटल के बाद थोड़ी बहुत गपशप Virginia Woolf के बारे में कर लेते हैं। Virginia Woolf जो है ये इंग्लिश राइटर है और ट्वेंटियथ सेंचुरी की मोस्ट इंपॉर्टेंट मॉडर्निस्ट कंसीडर की जाती हैं। इसने जो यूज़ किया अपने नॉवल के अंदर, इसने stream-of-consciousness को बहुत ज़्यादा यूज़ किया है, और to the lighthouse के अंदर भी हम लोग stream-of-consciousness की टेक्निक को देखने वाले हैं। stream-of-consciousness होता क्या है? stream-of-consciousness कहते हैं स्ट्रीम ऑफ थॉट को, स्ट्रीम कहते हैं नदी को, ठीक है, नदी का बहना।
और कॉन्शियसनेस हमारी थॉट्स को कहते हैं। तो हमारी सोचों का जो बहना होता है ना, जो सोचों का नदी चलती है दिमाग के अंदर, उसको stream-of-consciousness कहते हैं। फॉर एग्जांपल, मैं कुछ बोल रही हूँ तो बोलती जा रही हूँ और बोलते बोलते कभी कुछ सोच रही हूँ, कभी कुछ सोच रही हूँ। फॉर एग्जांपल, मैं सुबह उठी, मैंने खाना खाया, खाना खाने के बाद मैं जो हूँ, अ, खेलने के चली के लिए चली गई, फिर मैं वापस आई, फिर मैंने बुक्स पढ़ी, बुक्स पढ़ने के बाद मैं सो गई, उठी। ये सारी सोचें मेरे माइंड में चल रही हैं, ठीक है। तो ये सारी सोच जो मेरे माइंड में चल रही होती है ना, इसको कहते हैं हम लोग, इसको stream-of-consciousness कहते हैं। और इसकी बेस पे जो नॉवल होता है ना, वो क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में नहीं होता। नॉवल का जो प्लॉट होता है कभी किसी हिस्से पे फोकस कर रहा होता है तो कभी किसी हिस्से पे फोकस कर रहा होता है। और यही चीज़ हम लोग To the Lighthouse के अंदर भी देखने वाले हैं। Virginia Woolf के जो इंपॉर्टेंट वर्क्स हैं उनमें आ जाता है Mrs Dalloway, To the Lighthouse, A Room of One's Own, The Waves, Between the Acts, The Common Reader, The Years. ये कुछ इसके इंपॉर्टेंट वर्क्स हैं। इसके अलावा भी इसने बहुत से वर्क्स लिखे हैं। इसके अगर इंपॉर्टेंट थीम्स की बात करें हम, तो इसके थीम्स के अंदर हम लोग डेथ देखते हैं, डिके देखते हैं। इसके अलावा फेमिनिज्म का एलिमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है इसकी राइटिंग के अंदर। stream-of-consciousness बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट दिखाया गया इसकी राइटिंग के अंदर। प्राइवेसी आ जाती है, लोनलीनेस आ जाता है इसके थीम के अंदर हमारे पास। और इसके अलावा सोशल क्रिटिक्स, सोशल क्रिटिसिज्म बहुत इंपॉर्टेंट थीम है इसकी राइटिंग के अंदर। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट थीम्स हैं इसकी राइटिंग के। अब हम स्टार्ट करते हैं अपने नॉवल को। पहले बात करते हैं Character List की। हमारे पास जो पहला कैरेक्टर है वो Mrs. Ramsay का। Mrs. Ramsay जो है इस नॉवल की इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है। इनकी नेचर बहुत ही लविंग दिखाई गई है, केयरिंग दिखाई गई है, ये बहुत ही हॉस्पिटेबल दिखाई गई हैं। ये Mr. Ramsay की वाइफ है, हाईली डोमेस्टिक दिखाई गई है। इसका role as a mother, as a wife बहुत ही पॉजिटिव और बहुत ही अच्छा दिखाया गया है। ये बहुत ही रिस्पॉन्सिबल और स्ट्रॉन्ग करेक्टर है पूरे नॉवल का और अनएक्सपेक्टेडली इनकी फिफ्टीज़ में डेथ हो जाती है। नेक्स्ट है Mr. Ramsay. Mr. Ramsay जो है ये डोमिनेटेड दिखाए गए हैं और दिखाया गया है कि इनका throughout the novel interest है रैशनैलिटी के ऊपर और साइंटिफिक रीजंस के ऊपर। ये ट्रुथ की सर्च में है और इनको खौफ होता है कि कहीं ये अपने ट्रुथ को हासिल ना कर पाए, अपने एम को, अपने गोल को अचीव ना कर पाए, यानी कि एक साइंटिफिक डिस्कवरी करना चाहते हैं। ये अपनी वाइफ से बिल्कुल ऑपोजिट करेक्टर है इनका, ना ही ये अफेक्शनेट दिखाए गए हैं, ना ही ये सेंटिमेंटल दिखाए गए हैं। नेक्स्ट है हमारे पास Lily Briscoe का करेक्टर। ये एक यंग अनमैरिड पेंटर है और रैमसेज फैमिली की ये फ्रेंड है और इसको Mrs. Ramsay से बहुत ज़्यादा प्यार है। और इसके अलावा ये एक पेंटिंग शुरू करती है इस नॉवल के अंदर, जो कि ये टेन ईयर्स लेटर जब रैमसेज फैमिली lighthouse में पहुंच जाती है तब जाके ये कंप्लीट करती है अपनी पोर्ट्रेट। नेक्स्ट है James Ramsay का करेक्टर। James Ramsay जो है ये यंगेस्ट चाइल्ड है रैमसेज फैमिली का और जब नॉवल स्टार्ट स्टार्ट होता है तब दिखाया गया कि इसकी एज सिक्स ईयर्स ओल्ड है। ये अपनी माँ से बहुत ज़्यादा प्यार करता है, लेकिन अपने फादर से ये ज़्यादा प्यार नहीं करता। अपने फादर के टुवर्ड्स ये हेटर्ड शो करता है और इसको मैगज़ीन से और इमेजेस वगैरह को काटना पसंद करता है। लाइक मैगज़ीन से इसको इमेजेस वगैरह काटना पसंद है और ये डिस्परेटली जाना चाहता है लाइट Lighthouse की तरफ। और नॉवल के स्टार्ट में यही कहता है कि मुझे Lighthouse की तरफ जाना है। नेक्स्ट है हमारे पास Paul Rayley का करेक्टर। Paul Rayley जो है ये रैमसेस फैमिली का फ्रेंड है और ये समर होम सम, समर होम में इनको विजिटिंग के लिए आता है, इनको मिलने के लिए आता है। और जिस तरह के Mrs. Ramsay हैं वो चाहती हैं कि ये Minta Doyle को प्रपोज़ करे, तो Mrs. Ramsay की विश के अकॉर्डिंग ये Minta Doyle को प्रपोज़ करता है। Minta Doyle जो है ये एक यंग विजिटिंग है जो रैमसेस फैमिली के वहाँ पे आती है समर होम में, और मिंटा जो है ये Paul Rayley के मैरिज प्रपोजल को एक्सेप्ट कर लेती है। नेक्स्ट है Charles Tansley का करेक्टर। Charles Tansley जो है ये एक एथीस्ट है जिसको रैमसेस फैमिली के अंदर कोई भी लाइक नहीं करता। फिर है हमारे पास William Bankes का करेक्टर। ये एक बॉटनिस्ट है और रैमसेस फैमिली का फ्रेंड है जो कि उनके समर होम में उनसे मिलने के लिए आता है। ये एक जेंटलमैन है अबाउट सिक्सटी, और Mrs. Ramsay चाहती है कि इसकी शादी लिली के साथ हो जाए। फिर हमारे पास Augustus Carmichael का करेक्टर जो एक अनहैप्पी पोइट है और ये ओपियम लेता है and achieve little success until after World War One. फिर है करेक्टर हमारे पास Andrew Ramsay का, Jasper Ramsay का, Roger Ramsay का, Prue Ramsay का, Rose Ramsay का, Nancy Ramsay का और Cam Ramsay का। ये सब के सब जो है ये सेवन के सेवन चिल्ड्रन हैं किनके, मिस्टर एंड Mrs. Ramsay के। मिस्टर एंड Mrs. Ramsay के टोटल आठ बच्चे हैं, जिनमें से James Ramsay भी हमने पहले नेम पढ़ लिया, ये इंपॉर्टेंट करेक्टर है। फिर नेक्स्ट है हमारे पास Mrs. McCabe का मैकनैब का करेक्टर। ये जो है हाउस कीपर है रैमसे फैमिली की, जो कि उनके होम में होती हैं। फिर नेक्स्ट है हमारे पास Macalister का करेक्टर। ये एक फिशरमैन फ्रेंड है और ये रैमसेस फैमिली जब Lighthouse की तरफ जाते हैं तो उनको अकम्पनी करता है। फिर हमारे पास है Macalister's boy, ये फिशरमैन का बेटा है। इसके बाद हमारे पास जो करेक्टर आते हैं वो है बैडगर जो कि रैमजे का टूथलेस डॉग है, कैनेडे जो कि एक लेजी गार्डनर है रैमजेस का, मिसेस बेस्ट ये वो औरत है जो कि Mrs. McNab की हेल्प करती हैं जो रैमजेस का समर होम है उसको क्लीन करने के लिए ड्यूरिंग the Time Passes, ठीक है, उसके इंटरल्यूड में। नेक्स्ट हमारे पास जॉर्ज बेस्ट। जॉर्ज बेस्ट जो है मिसेस बेस्ट का बेटा है। और उसके बाद हमारे पास है मिसेस बेकविथ, ये एक विजिटर है जो कि रैमजे हाउस में आती हैं। तो यहाँ पे हमारे पास होते हैं कैरेक्टर्स कंप्लीट। अब हम बात करते हैं अपने समरी की। ये जो नॉवल है To the lighthouse, इसको थ्री सेक्शंस में डिवाइड किया गया है, the window, time passes and the lighthouse. ये तीन सेक्शंस हैं इस नॉवल के और हर सेक्शन जो है ना वो stream-of-consciousness के अंदर लिखा गया है। हर सेक्शन के अंदर stream-of-consciousness की टेक्निक बहुत ज़्यादा यूज़ की है हमारी राइटर Virginia Woolf ने। stream-of-consciousness होता है क्या, मैं आपको बता चुकी हूँ ऑलरेडी कि ये ऐसी टेक्निक होती है जिसके अंदर हमारी जो थॉट्स होती हैं वो माइंड के अंदर सर्कुलेट करती हैं। माइंड के अंदर हमारे पास जो थॉट्स हैं उनकी स्ट्रीम चलती है, एक नदी बहती है।
जब नॉवल की ओपनिंग होती है तो नॉवल के बिल्कुल स्टार्टिंग चैप्टर जिसका नाम The Window है, Mrs Ramsay अपने बेटे से कह रही हैं, Yes of course if it's fine tomorrow said Mrs Ramsay, but you will have to be up with the lark, she added. To her son these words conveyed an extraordinary joy. ये जो मैंने अभी रीडिंग की है आपके सामने, ये नॉवल की ओपनिंग लाइंस थी। ओपनिंग लाइंस में क्या बताया गया है? इस ओपनिंग लाइंस में ये बताया गया है कि Mrs Ramsay अपने बेटे से कह रही हैं कि हम ज़रूर जाएंगे। कहाँ जाएंगे? लाइट हाउस में जाएंगे अगर कल मौसम अच्छा हुआ तो। ठीक है, अब फर्दर मैं नरेट करने से पहले थोड़ी सी समरी बता दूँ, बैकग्राउंड बता दूँ कि बैकग्राउंड पे क्या हुआ है। Mr. Ramsay और Mrs Ramsay जो है ये अपने आठ बच्चों के साथ और सिक्स Guests के साथ जो है ना ये Scotland के एक बिल्कुल नियरेस्ट एरिया में एक आयरलैंड है, वहाँ पे ये लोग Summer Vacation मनाने के लिए आए हुए हैं। और वहाँ पे इनको अपनी रिहाइश के लिए, अपनी रेजिडेंस के लिए ना ज़्यादातर इशू नहीं फेस करना फेस करना पड़ता, क्योंकि ऑलरेडी उन्होंने वहाँ पे अपना एक घर ख़रीदा हुआ है और उसी घर में जाते हैं ये लोग हमेशा स्टे करने के लिए। कब जाते हैं? अपनी Summer Vacation में जाते हैं। और वहाँ जब ये जाते हैं ना तो रात का वक्त होता है, बाहर बारिश हो रही होती है, मौसम ख़राब होता है, तो Mr. Ramsay और Mrs Ramsay का बेटा ना खिड़की से बाहर देखता है और उसको लाइट हाउस नज़र आता है। और वो ना अपनी मदर Mrs Ramsay से कहता है कि अम्मी मुझे वहाँ पे जाना है, यानी कि Mom I want to go there, मुझे वहाँ पे जाना है, मैंने वो लाइट हाउस देखना है, मैं उसको करीब से देखना चाहता हूँ। तो इसकी माँ आगे से कहती हैं, जो कि मैंने नॉवल की बिल्कुल ओपनिंग लाइन पढ़ी थी, कि अगर सुबह मौसम अच्छा हुआ तो हम तुम्हें ज़रूर लेके जाएंगे। Yes of course if it's fine tomorrow said Mrs Ramsay, but you will have to be up with the lark she added. और इस बेस पे इसका बेटा बहुत ज़्यादा खुश होता है कि ये भी अब वो कल लाइट हाउस देखने के लिए जाएगा। और ये सुन के बहुत ज़्यादा खुश होता है और खुश होने के बाद जो है ना वो बैठ के ना मैगजीन से डिफरेंट काइंड ऑफ इमेजेस काटना शुरू कर देता है। लेकिन फिर जो इसका फादर है Mr. Ramsay, वो आके कहता है कि नहीं जी कल कोई भी मौसम अच्छा नहीं होने वाला। कहता है, टेक्स्ट में पढ़ने लगी quotation, but said his father stopping in front of the drawing room window, it would not be fine. वो कहता है कि कल अच्छा मौसम नहीं होगा। और ये सुनकर जेम्स को बड़ा गुस्सा आता है। कहता है, सोचता है अब वो, अब वो माइंड में सोच रहा है, माइंड में सोचना इट मीन्स कि stream-of-consciousness का एलिमेंट आ गया है। कहता है had there been an axe handy or poker, any weapon that would have gashed a hole in his father's breast and killed him there and then, James would have seized it. वो कहता काश कोई हथियार होता मैं अपने बाप का सर फाड़ देता। बुरी बात, ऐसे नहीं करते होते, अच्छा, लेकिन उसने ऐसा सोचा, ठीक है, क्योंकि उसके इमोशंस हर्ट हुए हैं, ठीक है। तो इसके बाद क्या हुआ? इसके बाद जेम्स बहुत ज़्यादा मायूस होता है। और पता है लाइट हाउस कहाँ पे है? लाइट हाउस ना इनके आयरलैंड से ज़्यादा दूर नहीं है, ठीक है। जिस आयरलैंड के अंदर जिस जगह पे आकर ये लोग अपनी Summer Vacation गुजार रहे हैं ना, वहाँ से ज़्यादा दूर नहीं है, बिल्कुल पास ही है वो।
पर फिर भी डिपेंड करता है वेदर पे, अगर बारिश रुक जाएगी तो फिर ये जा पाएंगे, नहीं रुकेगी तो फिर नहीं जा पाएंगे। अच्छा, इसके बाद जो है जेम्स पिक्चर्स काट रहा होता है, जैसे कि पहले काट रहा था, और उसकी मदर जो है वो निटिंग कर रही होती है। बट एनी how weather तो ठीक नहीं होता, इसलिए Mr. Ramsay कहता है no going to the lighthouse James, he said. और उसके बाद Mrs. Ramsay सोचती हैं, सोचती mean stream of consciousness. Odious little man, thought Mrs Ramsay, why go on saying that. फिर इसके अलावा इस नॉवल के हाउस गेस्ट के बारे में बताया गया कि जिसमें आ जाती है Lily Briscoe. Lily Briscoe जो है ये Mrs. Ramsay का पोर्ट्रेट बना रही है और ये एक अनमैरिड पेंटर है जिसके बारे में बताया गया नॉवल के अंदर she was an independent little creature and Mrs Ramsay liked her for it. So remembering her promise she bent her head. यहाँ पे क्या बताया गया? यहाँ पे बताया गया कि Lily Briscoe जो है वो पेंटिंग बना रही Mrs. Ramsay की, तो Mrs. Ramsay जो है उन्होंने प्रॉमिस किया था अपने हेड को मूव नहीं करेंगी। अब वो बैठी हुई हैं, तो रिमेंबरिंग हर का मतलब क्या है? यहाँ पर रिमेंबरिंग हर जो है इंडिकेट कर रहा है stream-of-consciousness को। और जो नॉवल है सारा का सारा थॉट्स के बेस पे बताया गया कि क्या राइटर क्या सोच रहा है, क्या राइटर मतलब क्या करेक्टर क्या सोच रहा है। इसके बाद बात देखते हैं हम लोग नॉवल में एक करेक्टर है ओल्ड अगस्टस का। जो ओल्ड अगस्टस है ये हर टाइम डोजिंग करता रहता है, नैपिंग करता रहता है और ड्रीमिंग करता रहता है, यानी कि ऊँघता रहता है या फिर ऊँघने के बाद सोता रहता है और फिर बहुत ज़्यादा ख्वाब देखता रहता है। और नेक्स्ट आता है हमारे पास फिर टेंसले का। टेंसले जो है ना ये Mr. Ramsay का स्टूडेंट है। टेंसले और Mr. Ramsay जो है थ्रू आउट द नॉवल किसी ना किसी टॉपिक के ऊपर डिबेट ही करते रहते हैं, स्पेशली कोई फिलोसफी से रेलेवेंट हो या फिर कोई साइंटिफिक बेस्ड टॉपिक हो। तो मैं बता रही थी यहाँ पे जो सिक्स गेस्ट्स थे उन गेस्ट के अंदर Lily Briscoe का करेक्टर आ जाता है, फिर Charles Tansley आ जाता है। नेक्स्ट है William Bankes का। William Bankes जो है Mrs. Ramsay जाती हैं कि ये लिली से शादी कर ले, क्योंकि William Bankes जो है एक नोबल करेक्टर दिखाया गया है और लिली जो है वो कभी भी इसे शादी नहीं करती। नेक्स्ट दिखाया गया Paul Rayley और Minta Doyle, और जो Paul Rayley और Minta Doyle जो हैं वो अपने विजिट के ड्यूरेशन, ड्यूरेशन में ही एक दूसरे से इंगेज हो जाते हैं। मिसेस रेले जो है अपने आफ्टरनून स्पेंड करती है रीडिंग के अंदर, वो रीडिंग करके जेम्स को सुना रही होती हैं और लिली जो है Mrs. Ramsay को लॉन से देख रही होती हैं और उसकी पोर्ट्रेट बना रही होती है, जो मैंने आपको भी बताया ना सीन पोर्ट्रेट वाला, वो सारा का सारा। ये जो लिली की पेंटिंग है ये सिग्निफिकेंट है, क्यों है मैं आपको बताऊंगी आगे जाकर, क्योंकि जब हम सिंबल्स की बात करेंगे ना उस लिहाज से। बहरहाल Mr. Ramsay भी देखते हैं कि लिली जो है वो पेंटिंग बना रही है और वो बड़ा परेशान होते हैं इसको देखकर कि उनको लगता है कि कभी भी अपने ग्रेटनेस को अचीव नहीं कर पाएगी। फिर Andrew Ramsay और Nancy Ramsay जो हैं ये दोनों Paul Rayley और Minta Doyle के साथ एक वॉक के लिए जाते हैं बीच पे, और वहाँ पे जब वो वॉक के लिए जाते हैं तो वहाँ पे पॉल प्रपोज करता है मिंटा को। अब इवनिंग के टाइम के ऊपर उन्होंने डिनर करना होता है। डिनर के टाइम के ऊपर जो Mrs. Ramsay होती है उन्होंने फिफ्टीन Guests को इनवाइट किया होता है, उसमें अगस्टस भी होता है जिसका मैंने अभी आपको बताया था कि हर टाइम डोजिंग और नैपिंग और ड्रीमिंग करता रहता है।
अब अगस्टस जो है ये इनकी फैमिली का फ्रेंड भी है और एक ये पोइट भी है। और जब इनका डिनर पार्टी स्टार्ट होती है तो हर कोई जो है उस पार्टी पे आया होता है। और उस पार्टी पे जो मिस्टर कैरमल है, जो मिस्टर अगस्टस है, ये सूप की डिमांड अगेन एंड अगेन किए जाते हैं। तो इनके अगेन एंड अगेन सूप की डिमांड के ऊपर मिस्टर रैमजे को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है। डिनर में कोई भी किसी की बात की तरफ ध्यान नहीं दे रहा होता, लेकिन ऐसा होता है एक सर्टेन मोमेंट के ऊपर, एक सर्टेन मैजिकल मोमेंट के ऊपर जो कोई भी रूम में बैठा होता है ना, आपस में एक दूसरे से कॉन्टैक्ट करना स्टार्ट कर देते हैं। और Mrs. Ramsay जो है ना वो ये होप करती हैं that something permanent will result from this connection. और ड्यूरिंग दिस डिनर जो है ना Mrs. Ramsay चाहती हैं कि जो मिस्टर बैंक्स हैं जिनको इन्होंने डिनर पे इनवाइट किया होता है, इसकी शादी लिली के साथ हो जाए। और इसके बाद क्या होता है, इसके बाद जो है ना मिस जब डिनर ओवर हो जाता है, सब चले जाते हैं वहाँ से, मिस्टर एंड Mrs. Ramsay इकट्ठे बैठे होते हैं। और Mrs. Ramsay जो है अपने हस्बैंड से कुछ कहना चाहती हैं, but she finds that she is unable to tell her husband that she loves him. अब इनके घर गेस्ट भी आए होते हैं, लेकिन Mr. Ramsay और Mrs. Ramsay जब इकट्ठे बैठे होते हैं तो मिस्टर रैमजे एक्सेप्ट कर रहा होता है, एक्सपेक्ट कर रहा होता है कि उसकी वाइफ जो है उसको कहे कि वो उससे प्यार करती है, लेकिन Mrs. Ramsay कहती हैं कि जो मौसम है सुबह अच्छा नहीं होने वाला, ठीक है तुम ठीक कह रहे थे, ये कहती है अपने हस्बैंड को। और इसके बाद जो है रैमजेस और उसके गेस्ट सोने चले जाते हैं। इस कन्वर्सेशन को लिखा कैसे हुआ है, इस कन्वर्सेशन को टेक्स्ट में लिखा हुआ है, and as she looked at him she began to smile, for though she had not said a word, he knew, of course he knew that she loved him. He could not deny it. And smiling, she looked out of the window and said, thinking to herself, nothing on earth can equal to this happiness. यहाँ पे thinking means stream-of-consciousness. आगे कहती है अपने हस्बैंड को, yes, you were right. It's going to be wet tomorrow. You would not be able to go. And she looked at him smiling, for she had triumphed again. She had not said it, yet he knew. तो वो सोचती कि उसको ऑलरेडी पता है कि मैं उसको लाइक करता हूँ। यहाँ पे क्या दिखाया गया है, यहाँ पे अनस्पोकन कम्युनिकेशन दिखाई गई हुई है। तो ये भी एक थीम है इस नॉवल का। तो यहाँ पे हमारा जो पार्ट है The Window वो एंड हो जाता है। फिर नेक्स्ट पार्ट शुरू होता है, वो है Time Passes. Time Passes में क्या होता है, टेन ईयर्स गुजर चुके हैं, जो वर्ल्ड वॉर फर्स्ट चल रही थी वो भी ख़त्म हो चुकी हुई है और Mrs. Ramsay की भी डेथ हो गई है। और इसके बाद जो है जो इसका एल्डर सन था एंड्रयू Mrs. Ramsay का, उसकी भी डेथ हो गई हुई है। जो प्योर था Prue Ramsay जो कि ओल्डेस्ट डॉटर थी मिस्टर मिस्टर एंड Mrs Ramsay की, इसकी भी ड्यूरिंग डिलीवरी डेथ हो जाती है और टेन ईयर्स से कोई भी समर होम में नहीं आया। मिसेस रैमजे जो है वो डिसाइड सॉरी मिस्टर रैमजे जो है वो डिसाइड करते हैं कि अब इनको समर होम जाना चाहिए और जब इस समर होम जाते हैं तो इस समर होम इस पार्ट के अंदर ये डिसाइड करते हैं कि अब हम लोग to the lighthouse यानी कि लाइट हाउस की तरफ जाएंगे। और लाइट हाउस की तरफ जाने का डिसीजन जो है ये लोग नेक्स्ट पार्ट जिसका थर्ड पार्ट का नाम लाइट हाउस है ना, द लाइट हाउस, उसके अंदर लेंगे। ठीक है, अब क्या हुआ है, जब ये पार्ट स्टार्ट होता है तो पार्ट में दिखाया गया हुआ है, well we must wait for the futures to show said Mr Bankes coming in from the terrace. It's almost too dark to see, said Andrew, coming up from the beach. One can hardly tell which is the sea and which is the land, said Pure. Prue. Sorry, मैं आपको प्योर बोल रही थी, स्पेलिंग है एक्चुअली में Prue, P R U E. Do we leave the light burning? Said Lily as they took their coats off indoors. No, said Prue, not if everyone's in. Andrew, she called back, just put out the light in the hall. One by one the lamps were all ex- extinguished except that Mr. Carmichael, who liked to lie awake a little reading Virgil, kept his candle burning rather longer than the rest. ये जो कन्वर्सेशन थी ये वॉर के सीन को इंडिकेट कर रही थी, हॉरर ऑफ वॉर के सीन को डिपिक्ट कर रही थी। जो Time Passes है इसके अंदर जो टोन दिखाई गई बिल्कुल पैसिमिस्टिक टोन दिखाई गई हुई है और इसमें दिखाया गया कि मिसेस रैमसे की डेथ हो गई है, जिसमें लिखा गया इसको राइटर ने इस तरह से, it is useless in such confusion to ask the night those questions as to what and why and wherefore which tempt the sleeper from his bed to seek an answer. Mr. Ramsay, stumbling along a passage one dark morning, stretched his arms out, but Mrs. Ramsay having died rather suddenly the night before, his arms, though stretched out, remained empty. जो इंडिकेट कर रही हैं डेथ को। और राइटिंग स्टाइल देख रहे हैं Virginia Woolf का, कितना ये ब्यूटीफुली राइटिंग स्टाइल लिख रही है, वर्ड्स को कितने ब्यूटीफुली ये चूज़ कर रही है। और जो इवेंट्स हैं वो क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में नहीं दिखाए जा रहे, आगे पीछे करके दिखाए जा रहे हैं। और ये स्पेशलिटी होती है stream-of-consciousness नॉवेल्स की। और साथ में बताया गया कि एंड्रयू जो है वो बैटल में था, बैटल में वो मारा गया। फिर Mrs. McNab एक मेड आ गई हुई है। ये जो मेड है इनके समर हाउस में ओकेजनली जाती है, उसको टाइडी करती है और उसको रीस्टोर करती है, जैसे जैसे कि कोटेशन में लिखा गया हुआ है, Directed to open all windows and dust the bedrooms. और ये डायरेक्शन Mrs McNab को दी गई है कि उसने सारी जो जितना भी हाउस है उसको नीट एंड क्लीन करके रखना है। और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि इसके अंदर वॉर का जो सीन है वो भी इंडिकेट किया गया है, तो उसके लिहाज से अगर आपको कोटेशन चाहिए तो मैं वो बता देती हूँ। A shell exploded, 20 or 30 young men were blown up in France, among them Andrew Ramsay, whose death mercifully was instantaneous, जिसके अंदर एंड्रयू की डेथ को भी मेंशन किया गया हुआ है। तो जो Time Passes था ये बहुत शॉर्ट सा पार्ट था इस नॉवल का। नेक्स्ट आ जाता है फिर to the lighthouse. Lighthouse जो है वो इस नॉवल का थर्ड पार्ट है, जिसके अंदर बताया गया है कि जो Mr. Ramsay हैं वो वापस आते हैं इधर अपने समर हाउस में, और Mr. Ramsay जो है डिसाइड करते हैं कि they will go to lighthouse, वो लाइट हाउस जाएंगे। और ये जो है ना मिस्टर, Mr. Ramsay, Lily, James और Cam Ramsay, ये तीनों मिलकर जाते हैं इस दफ़ा लाइट हाउस की तरफ। लेकिन इस बार जो है वो बेटा यानी कि James Ramsay है वो नहीं जाना चाहता उधर लाइट हाउस में, बट फिर भी वो अपने फादर के कहने पे वहाँ पे चला जाता है। और इसके अलावा इसमें दिखाया गया कि जो इसकी वाइफ की विश थी कि अपने बेटे को लाइट हाउस पर लेके जाएगी, तो वो Mr. Ramsay इस नॉवल के अंदर, नॉवल के इस पार्ट के अंदर वो विश को भी पूरा करते नज़र आते हैं हमारे यहाँ पर। और जब ये जा रहे होते हैं लाइट हाउस पे, तो जब ये लाइट हाउस जा रहे होते हैं तो उस ड्यूरेशन में जो Mr. Ramsay है उनका बेटा जेम्स बोटिंग करता है। जब वो बोटिंग करता है तो Mr. Ramsay एडमायर करते हैं जेम्स को कि तुमने बहुत अच्छी बोटिंग की है। इस बेस पे जो बे-, जेम्स है बहुत खुश होता है। अब ये बाप और बेटे के जो ताल्लुकात ख़राब थे, इस नॉवल के इस लास्ट पार्ट में वो ताल्लुकात भी अच्छे हो गए, रिलेशनशिप भी अच्छे होने लग पड़े इसके अंदर। और अपने फादर के प्रेज़ करने की बेस के ऊपर इन दोनों फादर एंड सन के अंदर अटैचमेंट हो जाती है। लिली जो कि पेंटिंग कर रही थी, उसने वो पेंटिंग काफ़ी टाइम से छोड़ दी हुई थी, 10 साल तक वो इनकम्प्लीट रही है। जब ये लाइट हाउस पे पहुंच जाते हैं तो लिली की वो पेंटिंग भी कंप्लीट हो जाती है, जो कि लिली की अचीवमेंट को इंडिकेट करता है, इसकी फीलिंग ऑफ कंप्लीटनेस को इंडिकेट करता है। तो अगर हम सिंबलिज्म की बात करें, बल्कि सिंबलिज्म से पहले मैं आपको कंक्लूजन बता दूं। कंक्लूजन ये हुआ कि जो फादर और सन और डॉटर रिलेशन था वो स्ट्रॉन्ग हो गया, आपस में मोहब्बत आने लग पड़ी। जो फादर का करैक्टर था वो यहाँ पे राउंड प्रूव, प्रूफ हुआ, क्योंकि फादर शुरू से रिजिड था, साइंटिफिक था, हार्ड था, फिलोसॉफिकल था, वो यहाँ पे आके चेंज हो गया और पोलाइट हो गया टूवर्ड्स देयर चिल्ड्रन। और उसके बाद जो लिली थी उसकी जो पेंटिंग 10 ईयर से रुकी हुई थी उसकी वो पेंटिंग भी कंप्लीट हो जाती है, जिसको एंड पे राइटर ने ऐसे लिखा हुआ है, It was blurred with a sudden intensity, as if they, as if she saw it clear for a second. She drew a line there in the center. It was done. ये जो डन है, it means painting done.
It was finished. Yes, she thought. Again, thought means stream of consciousness. She thought, laying down her brush in extreme fatigue, I have had my vision. कि मेरा पेंटिंग जो थी वो कंप्लीट हो चुकी हुई है और पेंटिंग जो है यहाँ पे कंप्लीट हो जाना और इसके बाद यहाँ पे क्या होता है, नॉवल भी कंप्लीट हो जाता है। और इसकी जो पेंटिंग की कंप्लीशन है वो इंडिकेट कर रही है, सिंबलाइज कर रही है अचीवमेंट को, achievement of all desire and fulfilment of fulfilment of all desire. और इसके अलावा जो ये लास्ट पार्ट है इसमें जो लाइट हाउस है, लाइट हाउस सिंबलाइज कर रहा है होप को, कंप्लीशन को, क्वेस्ट फॉर द वैल्यूज़ को। और इसके अलावा हमने देखा इसके अंदर सी का सिंबल, सी जो है throughout the novel eternal flux of time and life को सिंबलाइज कर रहा है। उसके अलावा जो वेव्स हैं वो मूवमेंट ऑफ लाइफ को सिंबलाइज कर रही हैं। विंडो जो है वो लाइफ वो शो कर रहा है वैल्यूज़ को। और विंडो जो है ये एक स्क्रीन है बिटवीन रियलिटी एंड कॉन्शियसनेस और ये सिंबलाइज कर रहा है the imperfection of our knowledge. Mrs Ramsay जो सिंबलाइज कर रही हैं एक डोमेस्टिक, एक लॉयल, एक केयरिंग नेचर को। और मिस्टर रैमसे जो है वो सिंबलाइज कर रहा है destructive barriers to barriers to relationship, क्या रिलेशनशिप को डिस्ट्रॉय करने के लिए वो आया है, वो एक रुकावट क्रिएट करने के लिए सिंबलाइज कर रहा है। लिली की पेंटिंग जो है उसकी एक और सिग्निफिकेंस है, वो है कि जेंडर की कन्वेंशन को, ठीक है, struggle against gender convention, feminism को भी सिंबलाइज कर रहा है क्योंकि उसने अपना करके दिखाया काम जो वो करने के लिए निकली थी। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट सिंबल्स थे जिनको मैंने आपको बता दिया। इंपॉर्टेंट थीम्स के मैंने नीचे यहाँ पे नेम लिख दिए हुए हैं। इंपॉर्टेंट करेक्टर की बात करें तो मिसेस रैमजे का, मिस्टर रैमजे का, इन दोनों के करेक्टर का कंपैरिजन, Lily Briscoe का करेक्टर इंपॉर्टेंट है। फिर सिंबलिज्म को जो क्वेश्चन है वो इसके अंदर इंपॉर्टेंट है। Relation of art to life important है, study of human relationship important है, थ्री पार्ट स्ट्रक्चर इंपॉर्टेंट है, stream of consciousness most important है और मेजर थीम्स आपने कर लेने हैं। तो यहाँ पे हमारा हुआ novel complete. Thank you so much for watching this video. Please video पसंद आई तो लाइक ज़रूर करिएगा, कमेंट में बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी। इस वीडियो को दोस्तों के साथ भी शेयर करिएगा and please do not forget to subscribe our channel. दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।